Welcome to Intelligentsia Institute. Intelligentsia Institute के चैनल को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। चलिए शुरू करते हैं अगला सीरीज़। हाँ, निम्नलिखित में से किस स्थिति में कॉलेज शिक्षक वास्तव में छात्रों के लिए सहायक हो सकता है? तो इसमें सी वाला सही होगा, छात्रों को कक्षा में प्रश्न पूछने के लिए प्रोत्साहित करता हो। ठीक है, ये। हाँ, अब उच्च शिक्षा में अध्यापन का सबसे वांछित परिणाम कौन सा है? तो क्या होगा इसमें? इसमें होगा विद्यार्थियों की स्वतंत्र सोच के स्तर में वृद्धि। ठीक है, ये सही होगा। हम्म। अब नेक्स्ट है, पुस्तकें संचार का एक शक्तिशाली शक्तिशाली स्रोत हो सकती है यदि यदि तो इसमें क्या होगा? इसमें होगा पाठ्य सामग्री दृष्टांत दर्शक है। ठीक है, हाँ, नेक्स्ट। हाँ, निम्नलिखित में से कौन सा परिणाम प्रभावी शिक्षण को सबसे सही प्रकार से प्रतिबिंबित प्रतिबिंबित करता है? तो क्या होगा इसमें? इसमें होगा छात्रों द्वारा पूछे सार्थक प्रश्न। ठीक है, ये सही होगा। निम्नलिखित में से कक्षा शिक्षण का सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य कौन सा है? ठीक है, तो इसमें होगा बी, जिज्ञासु मन को विकसित करना, ये कक्षा शिक्षण का सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य है। ठीक है, हम्म, नेक्स्ट है, हाँ, छात्र उन शिक्षकों को अपेक्षाकृत अधिक पसंद करते हैं जो कि जो कि तो इसमें क्या होगा? कक्षा में सबसे अधिक श्रुतलेख लिख करवाएं, परीक्षा से पहले महत्वपूर्ण प्रश्नों की सूची प्रदान करें, विषयों से संबंधित छात्रों की समस्त छात्रों की समस्याओं का समाधान करें और जो स्वयं को अनुशासन में रखें। तो इसमें क्या सही होगा? सी वाला सही होगा, विषयों से संबंधित छात्रों की समस्याओं का समाधान करें, ये सही होगा। हाँ, निम्नलिखित में से शिक्षण का मुख्य उद्देश्य कौन सा है? ठीक है, तो इसमें मुख्य उद्देश्य क्या है? तो मुख्य उद्देश्य है छात्रों की सोच विकसित, सोच शक्ति को विकसित करना, ये सही होगा। हम्म, अब नेक्स्ट है, उच्च शिक्षा में उच्च शिक्षा में एक शिक्षक की क्या भूमिका होती है? तो इसमें क्या होगा? हाँ, इसमें होगा छात्रों को स्वयं सीखने के लिए प्रेरित करना, ये भी सही होगा। ठीक है, और उसके बाद में हम्म छात्रों को जानकारी प्रदान करना, ये भी सही होगा। और छात्रों के बीच प्रतिस्पर्धा को प्रोत्साहित करना, ये भी सही होगा। ठीक है, तो पहला, तीसरा और चौथा ये सही होंगे। ठीक है, 58 का क्या होगा? सी होगा। ठीक, हम्म और केवल छात्र के लिए, केवल परीक्षा के लिए छात्रों को तैयार करना ये गलत होगा। ठीक है, नेक्स्ट, हाँ, एक प्रभावी शिक्षक, एक प्रभावी शिक्षक सुनिश्चित करता है कि, क्या सुनिश्चित करता है, कौन सा होगा इसमें? हाँ, इसमें डी वाला सही होगा। स्थिति की मांग के अनुरूप कक्षा में प्रतियोगिता या परस्पर सहयोग की भावना उत्पन्न करे, तो ये प्रभावी शिक्षक सुनिश्चित करता है। ठीक है, अब है नेक्स्ट, एक नए शिक्षक के लिए सबसे कठिन कार्य अपनी प्राथमिकताएँ स्थापित करना होता है। प्रायः वह निम्नलिखित में से किससे अपनी कक्षा का आरंभ करना चाहता है? ठीक है, तो क्या होगा इसमें सही? छात्रों के साथ तालमेल स्थापित करके। ठीक है, ये वाला सही होगा। हम्म अब नेक्स्ट है, एक शिक्षक, एक शिक्षक निम्नलिखित में से किस प्रकार की कार्यशैली को अपना कर छात्रों के साथ घनिष्ठता स्थापित कर सकता है? ठीक है, तो इसमें सही होगा ये, एक मार्गदर्शक की भूमिका निभाकर सहायता करने के लिए इच्छुक होना। ठीक है, ये सही है। अब नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से शिक्षण की गुणवत्ता का आकलन करने के लिए सबसे उपयुक्त विधि कौन सी है? उपयुक्त विधि कौन सी है? तो इसमें वार्षिक परीक्षा परिणाम, छात्रों की उपस्थिति, ठीक है, और सी है इसमें छात्रों, कक्षा में छात्रों की पारस्परिक विचार विमर्श की गुणवत्ता की जांच और कक्षा में छात्रों की चुप्पी। तो इसमें क्या होगा? ठीक है, तो इसमें सी वाला सही होगा, कक्षा में छात्रों की पारस्परिक विचार विमर्श की गुणवत्ता जांच, ये वाला सही होगा। ठीक है, हम्म ठीक। अब निम्नलिखित में से अधिगम के मार्गदर्शन में शिक्षक की भूमिका का न्यूनतम महत्वपूर्ण पहलू क्या है? तो इसमें ये वाला सही होगा, निजी जीवन में, निजी जीवन में आने वाली बाधाओं को नियंत्रित करके अंतर्दृष्टि का विकास करना। ठीक है, ये सही होगा। हाँ, अब 64 में देखते हैं, निम्नलिखित में से उच्च शिक्षा में शिक्षक की कौन सी मुख्य भूमिका नहीं होनी चाहिए? तो कौन सी भूमिका नहीं होना चाहिए? छात्रों को अपनी निजी समस्याओं हल करने में सहायता करना। ठीक है, हम्म अब 65, निम्नलिखित गतिविधि, निम्नलिखित गतिविधियों को कक्षा संचार के तार्किक क्रम में क्रमबद्ध कीजिए। ठीक है, हाँ तो इसमें सबसे पहले होगा योजना की तैयारी, ठीक, सेकंड वाला होगा। फिर होगा इसमें थर्ड वाला सामग्री की प्रस्तुति, ठीक। फिर उसके बाद में इसमें होगा पहला किए गए कार्यों का विश्लेषण, ठीक। फिर इसमें होगा छात्रों, फिर संशोधन और सुधार। तो ये सेकंड होगा, थर्ड होगा, फर्स्ट होगा और फोर्थ होगा। तो इसमें सही है बी वाला ऑप्शन, ठीक। हम्म। निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्रभावी शिक्षण को इंगित नहीं करता है? ठीक है, तो क्या होगा इसमें? इसमें बी वाला सही होगा। एक शिक्षक अपने छात्रों में त्रुटि ढूंढता है, तो ये वाला गलत है, ठीक है। हाँ, यदि कुछ छात्र परीक्षा में असफल होते हैं तो निम्नलिखित में से इसको किस की त्रुटि माननी चाहिए? शिक्षक की, प्रधानाचार्य की, स्वयं छात्र की, या इस बात का सामान्यीकरण नहीं किया जा सकता? तो क्या सही होगा? डी वाला, इस बात का सामान्यीकरण नहीं किया जा सकता है, ठीक है। अब सिक्सटी एट में देखते, एक शिक्षक छात्रों का ध्यान आकर्षित करने में सक्षम नहीं है, ऐसी स्थिति में शिक्षक को कौन से कदम उठाने चाहिए? हाँ, तो ये वाला सही है, अपने शिक्षण विधि का मूल्यांकन करें और उसमें आवश्यकता अनुसार सुधार करें, ठीक है, ये। हम्म। एक शिक्षक का प्राथमिक कार्य क्या है? हाँ, तो इसमें क्या होगा? बी वाला सही होगा, छात्रों का मार्गदर्शन करना और सीखने के लिए प्रेरित करना, ये प्राथमिक कार्य है शिक्षक का, ठीक है। हम्म। निम्नलिखित में से कौन सा कथन शिक्षक व्यवहार एक असफल शिक्षक व्यवहार के आयाम को चित्रित करता है? तो इसमें सी वाला होगा, छात्रों के प्रति उदासीन रवैया एवं पूर्ण रूप से दिनचर्या पर केंद्रित, ठीक है, ये सही होगा। हम्म। अब सेवेंटी वन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन एक अच्छे शिक्षक के संदर्भ में सही है? तो इसमें डी वाला सही होगा, सभी सही है। कक्षा में पढ़ाए जाने वाले विषय का अवलोकन अवलोकन प्रदान करना चाहिए, अच्छा संचार कौशल होना चाहिए, ये भी सही है, अपने विषय पर अच्छी पकड़ होनी चाहिए, तो ये उपरोक्त सभी सही हैं। हम्म, सेवेंटी टू देखते हैं, निम्नलिखित में से एक नए शिक्षक के लिए कौन सा वांछनीय उत्तरदायित्व है? तो क्या सही होगा इसमें? बी, मतभेदों के होते हुए भी साथी शिक्षक के साथ सहयोग करना, ये सही होगा। हम्म, नेक्स्ट, निम्नलिखित में से शिक्षक के लिए प्रारंभिक अवस्था में विफलता का मुख्य कारण किस क्षेत्र से संबंधित है?
तो सी वाला सही होगा, शिक्षक का ज्ञान। ठीक, निम्नलिखित में से किसको मुक्त प्रगति शिक्षा पर आधारित मिरम्बका स्कूल विचारधारा का प्रतिपादक कहा जा सकता है? तो किसको कहा जा सकता है? श्री अरविंदो को। ठीक है, हाँ, निम्नलिखित में से एक नए शिक्षक के लिए सफलता का सबसे महत्वपूर्ण कारक कौन सा है? तो सी वाला सही होगा, शिक्षक का अपना व्यक्तित्व और कक्षा को समायोजित करने की क्षमता। ठीक, अब 76 देखते हैं, निम्नलिखित में से उच्च शिक्षण संस्थान में कार्यरत शिक्षक के लिए खाली समस्या में खाली समय में करने के लिए सबसे अच्छा विकल्प कौन सा है? ये होगा। तो इसमें क्या सही होगा? हम्म, ए में है शिक्षा, शिक्षक कक्ष में आराम करना, पुस्तकालय में पत्रिकाएं पढ़ना, प्रशासनिक कर्मचारी से बातचीत, अनुसंधान करना। तो क्या सही होगा इसमें? डी वाला सही होगा। हाँ हाँ, डी वाला, अनुसंधान करना। ठीक, अब देखिए नेक्स्ट देखते हैं, टाइलर मॉडल के अनुसार निम्नलिखित में से पाठ्यक्रम के मुख्य घटक कौन से हैं? ठीक है, तो 77 का बी होगा, उद्देश्य, शैक्षिक अनुभव, अनुभव का प्रभावी संगठन, लक्ष्य का सत्यापन, ये सही होगा। ठीक है, हाँ, अब 78 में देखते हैं, अनुभवी शिक्षक को एक विषय पर विस्तृत योजना तैयार करने की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि, क्यों नहीं होती है? हम्म, क्योंकि डी वाला सही है, जैसे वे अनुभव से विशेषता प्राप्त कर लेते हैं वे इसका संक्षिप्त प्रारूप तैयार कर सकते हैं। ठीक है, ये सही होगा। हाँ, निम्नलिखित में से कौन सा कथन एक आदर्श शिक्षक के विशेष अभिलक्षणों को दर्शाता है? तो इसमें क्या होगा? हाँ, तो इसमें सी वाला सही है, एक मित्र, दार्शनिक और मार्गदर्शक की भांति व्यवहार करता है। ठीक है, हाँ, 80 है, निम्नलिखित में से किन कारणों की वजह से शिक्षा का क्षेत्र संघर्षों और भ्रांतियों से घिर चुका है? तो इसमें क्या होगा? बी वाला सही है, समस्याओं के निदान के लिए कठोर वैज्ञानिक जांच का अभाव। ठीक है, थैंक यू. चैनल को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करिए।